Good morning, all India radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत। अगर all india radio के अंदर न्यूज़ की बात करें तो एक भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। नेक्स्ट साइंस मॉनिटर आया है, इसे डिस्कस करेंगे और कल का आर्टिकल स्किप करेंगे। आज संडे है, कुछ नहीं आएगा, कल डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ जो है हमारे पास, ब्लू इकोनॉमी। गवर्नमेंट ने पैसे भी दिए हैं इस बजट में, इसको आगे बढ़ाने के लिए आपको याद हो तो इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए भारत में जो एल्गी होता है, समुद्री एल्गी, उसके डेवलपमेंट पे जोर दिया जा रहा है। खेती की जाए ताकि इससे पाँच करोड़ लोगों को रोज़गार मिल सकता है। आर्थिक क्षेत्र में समुद्री शैवाल की खेती से जॉब्स बढ़ेंगे, वही बातें यहाँ कही जा रही है। समुद्री शैवाल से बहुत बड़ी मात्रा में बायो इथेनॉल, जिसे हम लोग कहते हैं, जिसको ब्लेंडिंग किया जाता है पेट्रोल डीजल वगैरह के साथ, आपको पता है, ताकि क्लाइमेट में हम अच्छा योगदान कर सकें, इसमें इसके उत्पादन में उपयोग किया जा सकता है। ये जो technology innovation and economy for Asian river project है, इन सब के अंदर ही है ये साइंस टेक्नोलॉजी इस पे वर्क कर रहा है, आप कह सकते हो। टाइफेक जो अभी कहा यहाँ पर, टेक्नोलॉजी इनोवेशन एंड इकोनॉमी, इसके ही स्थाप एस्टेब्लिशमेंट डे पे सक्षम एक पोर्टल बनाया गया। इस सक्षम पोर्टल पे जितने भी माइग्रेंट वर्कर हुए हैं उन सब अपना अपना नाम रजिस्टर करेंगे। ये सक्षम पोर्टल होगा इस तरह का, ताकि मुख्य धारा में इन लोगों को लाया जा सके। देश भर में एमएसएमई सेक्टर आगे बढ़ेगा, रोज़गार बढ़ेगा, सभी माइग्रेंट वर्कर को इससे जोड़ा जा सकता है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। विज्ञान प्रसार, आप जानते हो विज्ञान प्रसार के बारे में। तीन दशक से वैज्ञानिक और तर्कसंगत दृष्टिकोण से बढ़ावा देने के लिए प्रयासरत है। मतलब ये जो साइंस विज्ञान प्रसार है, बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करता है। इनमें प्रकाशन, टीवी, रेडियो कार्यक्रम और कार्यशाला जैसे चीज़ें आयोजित की जाती है। आप यहाँ पर देखोगे तो 2019 में ओटीटी पर आधारित ये इंडिया साइंस एक प्रोग्राम चला था, दो साल पूरा हुआ है इसका, ये भी चल रहा है। अब ये न्यूज़ में क्यों है? तो देखो, अभी मैथिली भाषा में भी इसकी चीज़ें मिले, साइंस के बारे में पता चले मैथिली लोगों को, तो इसको जोड़ने की बात की जा रही है। जैसे यहाँ पर देखो, तमिल, उर्दू और मराठी और बांग्ला जैसे भाषा में भी साइंस की चीज़ें जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जो रिसर्च वगैरह आप कह लो, तो अब मैथिली में भी आने की उम्मीद है। यहाँ पर रूपरेखा पर चर्चा की गई है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में। उत्तराखंड के बारे में पता है आपको, चमोली में धौली गंगा और ऋषि गंगा नदियों में अचानक बाढ़ बाढ़ से तबाही हुई। क्यों हुआ? ग्लेशियर फटने से कुछ लोगों ने इसको मोबाइल से वो किया, कैप्चर किया। तपोवन जल विद्युत परियोजना, नदी के पुलों को भारी नुकसान हुआ है तपोवन को, और यहाँ पे पुल जो है। नंदा देवी पर्वत के किसी हैंगिंग ग्लेशियर के टूटने से आउटब्रस्ट की संभावना है। यह दूसरा सबसे बड़ा ये चोटी है नंदा देवी, पहला कंचनजंगा आपको पता है। गढ़वाल हिमालय क्षेत्र में मौजूद नंदा देवी पर्वत की दूसरी सबसे छोटी चोटी है, अभी अभी कहा। पहाड़ों पर जमा बर्फ को ग्लेशियर कहा जाता है, जिनसे देखो ग्लेशियर किसे बोलते हैं, पहाड़ों पर जमा बर्फ को ग्लेशियर कहते हैं, जिनसे ताज़ा जल मिलता है, इस तरह से नीचे गिरता है। ग्लेशियर के पास पानी जमा होने से आमतौर पर कृत्रिम झीलें, आर्टिफिशियल रेन, इस मतलब लेक बन जाता है इस तरह का। कई बार बादल फटने से जैसी घटनाओं के कारण दौरान दबाव बढ़ने पर झीलें टूट जाती है। अब ये भी तो आइस का ही होगा ना, तो आइस का होगा तो ये भी टूटेगा, जिसे क्लाउड ब्रस्ट कहा जाता है। क्लाउड ब्रस्ट क्या है इसको ध्यान रखेंगे। कई बार बादल फटने जैसी घटनाओं के दौरान दबाव बढ़ने पर झीलें भी टूट जाती हैं। कभी-कभी हिमस्खलन होने से बहुत सारी बर्फ झील में गिरती है और झील भी टूट जाती है। देखियो ये ग्लेशियर है, मान लो यहाँ से गिरा, लेक में आया। कभी-कभी हिमस्खलन होने से बहुत सारी बर्फ झीलें गिरती हैं और झील टूट जाती है, वही इसे लेक ब्रस्ट कहा जाता है। जैसे ऊपर में क्लाउड ब्रस्ट, नीचे लेक ब्रस्ट। चमोली हादसे के पीछे ग्लेशियर लेक आउटब्रस्ट का ही कारण माना जा रहा है। तो आउटब्रस्ट किसको कहा? ऊपर वाला। सर्दियों में इस तरह ग्लेशियर का टूटना और बाढ़ आना चिंताजनक माना जा रहा है, क्योंकि आमतौर पर ऐसी घटनाएं गर्मी में होती है। हालांकि ग्लेशियर्स ठंड में भी होता है, जब दो पहाड़ों के बीच में मान लो पानी का जल भर जाए तो बहुत बर्फ बन जाता है, तो उनको तोड़ता है, तो वो बहुत बड़ी मात्रा में होता है। इस तरह का ठंड में भी होता है। ग्लेशियर टूटने के पीछे ग्लोबल वार्मिंग को भी एक बहुत बड़ा कारण बताया जा रहा है। और पूर्व अध्ययन से ये पता चला है, सबको पता है कि ग्लेशियर पिघल रहा है। ग्लेशियर का पिघलना लेक बस्ट की घटनाओं के साथ पर्यावरण के लिए भी खतना खतरा है। लेक बस्ट तो होता ही है, पर्यावरण का खतरा है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। यूआई यूएई मंगल ग्रह मार्स पर जो है सो अमल भेजा है कुछ दिन पहले, जो ऑर्बिटर पार कर गया है। होपयान इसी का है, किसका? होपयान है यूएई का। होप अमल दोनों एक ही बात है, ये ध्यान रखना। छः महीने पहले अल अमल प्रो नाम लॉन्च किया गया था, यूएई का ये मिशन है। सभी अरब देशों में स्पेस में लॉन्च करने वाला यह पहला देश है गल्फ कंट्री में। लक्ष्य क्या है, एम्स क्या है, ग्लोबल वेदर मैप तैयार करना है इसका। दूसरा, पहला हमने अमल देखा होप यूएई में, दूसरा चाइना, ये तियानवेन वन ऑर्बिटर की मंगल की कक्षा में पहुंच गया है, एक साथ तीन पहुंचेगा। अभी देखो परजीवेंस, परजीवेंस आप कह सकते हो, रोवर के साथ अमेरिका का यान, ये यूएसए का, होप यूएई का या अमल, तियानवेन वन चाइना का और परजीवेंस यूएसए का। मैचिंग करा सकता है, ध्यान रखेंगे। ये रोवर मंगल की सतह पर पत्थरों के नमूने धरती पर लाएगा। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में। बस इसमें तीन बातें, एक बात याद रखना, बासमती चावल 118, 123, 136, 118, 123, 136, 1 2 3 तो ऑर्डिनेंस होता है, याद ही रहेगा, 118 और 136। ये बासमती का एक टाइप है जो खरीफ फसलों में जम्मू कश्मीर के आसपास एक रिसर्च हुआ है। तो ये क्या है, बासमती चावल का एक टाइप है, इसे ध्यान रखना है। मतलब पर क्विंटल पैदावार इसकी बढ़ेगी। चावल का खेत, धान की खेत अगर आपने देखा होगा तो कुछ इसी तरह के पौधे होते हैं, इस तरह से लदे होते हैं। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। एक सेकंड और है कुछ, कुछ क्या इजराइल, हाँ एक और टर्म है, सॉरी। यहाँ पर तेल अवीव मतलब इजराइल ने एक इन्हेलर डेवलप किया है कोरोना के इलाज के लिए, मतलब इन्हेल करो और कोरोना ठीक हो सकता है। परीक्षण के दौरान 30 मरीजों में 29 मरीज ठीक हो गए हैं। तो हमारा जो कोवैक्सीन है, कोविशील्ड है, उन सब जगह जगह पे एक और नया टर्म आ गया है। तो इन्हेलर किसका है, किसने आज़ाद किया है, अभी हो ही रहा है, अभी तो स्टार्टिंग में ही, तो एक और अल्टरनेट इजराइल के ये पहल है। तो और एक और न्यूज़ है, डार्विन के बारे में नाम सुना होगा आपने। 1809 को इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था। इन्होंने डार्विनवाद क्रम विकास सिद्धांत के बारे में बताया था। इस तरह से मानव जाति एक ही महत्वपूर्ण क्रम विकास सिद्धांत जिसे डार्विनवाद कहा जाता है। और यहाँ पर चार्ल्स डार्विन का मत था प्रकृति क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है, क्रमिक परिवर्तन द्वारा। ये इस तरह से होता है। हर प्रजाति एक दूसरे से संबंधित हैं। थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन बनता है क्वेश्चन डार्विन के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट। ये थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन किसका है, आपको ध्यान रखना है। और इन्होंने प्राकृतिक चरण, मानव विकास, गुणसूत्र आदि पर अपनी किताबों में चर्चा की। ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। एक तो यहाँ पर आपने एक थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन देखा और यहाँ पर आपने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज देखा। दो किताब जरूर ध्यान रखना इस तरह से। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.